हेलो एवरीवन, कॉन्सेप्ट पढ़ाएँगे और सबको सिखाएँगे श्रृंखला के अनुसार पिछली वीडियो में हमने राजभाषा नियम 1976 के बारे में पढ़ा था, परंतु प्रकरण बड़ा होने की वजह से हमने इसको दो भागों में बांट दिया था। तो आज हम इस वीडियो में राजभाषा नियम 1976 के आगे के नियम सीखेंगे। इस प्रकार से यह वीडियो हमारा राजभाषा नियम 1976 का भाग दो होगा। अगर अभी तक आप लोगों ने आई ixambee के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएँ, जिससे आपको सही समय पर सही नोटिफिकेशन मिल सके और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले राजभाषा नियम 1976 में जो कुल 12 नियम हैं उनका हम दोहराव कर लेते हैं और वो नियम इस प्रकार से हैं कि इसमें जो नियम पहला है वो इसके संक्षिप्त नाम, विस्तार और प्रारंभ को बताता है। दूसरा नियम में परिभाषाएँ बताई गई हैं और तीसरे नियम में जो केंद्र सरकार के कार्यालय नहीं है वहां पर किस प्रकार से पत्र व्यवहार किया जाएगा उसके बारे में है। चौथा, केंद्र सरकार के जो कार्यालय होंगे वो आपस में किस प्रकार से पत्र व्यवहार करेंगे उसके बारे में है। जबकि पांचवा नियम जो है वो हिंदी में पत्र अगर प्राप्त होते हैं तो उसका उत्तर किस भाषा में दिया जाना चाहिए इसके बारे में है। छठवां नियम हिंदी और अंग्रेजी दोनों का प्रयोग के बारे में वर्णन करता है और सातवां नियम आवेदन और अभ्यावेदन से संबंधित है। आठवां नियम केंद्रीय सरकार के कार्यालयों में जो टिप्पण लिखे जाते हैं वे किस भाषा में होंगे इसके बारे में है। जबकि नौवां नियम हिंदी में प्रवीणता के बारे में बताता है और दसवां नियम हिंदी का कार्य साधक ज्ञान किस प्रकार से बताया जाएगा उसके बारे में है। नियम 11 मैनुअल संहिताएं प्रक्रिया संबंधी जो विभिन्न लेखन सामग्री है वो किस भाषा में होंगे उसके बारे में बताता है। और बारहवां नियम बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इन सारे नियमों का अनुपालन करने का उत्तरदायित्व किसका होगा इसको बताता है। अब तक हमने नियम तीन तक विस्तार में समझा है। अब इस वीडियो में हम नियम चार के बारे में पढ़ने वाले हैं और नियम चार कहता है कि केंद्रीय सरकार के जो विभिन्न कार्यालय या विभिन्न मंत्रालय विभाग हैं वो आपस में जब पत्र व्यवहार करेंगे तो उसका जो माध्यम होगा वो हिंदी या अंग्रेजी हो सकता है। परंतु इसमें यह भी कहा गया है कि क और ख क्षेत्र में जो पत्र व्यवहार होंगे वो अधिक से अधिक हिंदी में प्राप्त किए जाएंगे, लेकिन आवश्यकता अनुसार उनका अनुवाद भी किया जाएगा।
अगर आवश्यकता नहीं है तो उनकी दूसरी भाषा में अनुवाद की अपेक्षा नहीं की जाएगी। लेकिन क्षेत्र गा की जब बात आती है तो इसमें जब कोई पत्र भेजे जाते हैं तो उसका दूसरी भाषा में अनुवाद उन्हीं पत्रों के साथ में भेजा जाएगा। इसके साथ साथ में यहाँ ये भी बताया गया है कि यदि वो पत्र व्यवहार अधिसूचित कार्यालय के लिए है तो वहाँ पर दूसरी भाषा में अनुवाद उपलब्ध कराया जाए, ऐसी अपेक्षा नहीं की जाएगी। क्योंकि अधिसूचित कार्यालय का अर्थ होता है कि वहाँ के जो कर्मचारी हैं वो 80 प्रतिशत कर्मचारियों ने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है। इस प्रकार वहाँ पर दूसरी भाषा में अनुवाद की आवश्यकता नहीं होगी। नियम पाँच में यदि कोई पत्र केंद्र सरकार के कार्यालयों को हिंदी में प्राप्त होता है तो उसका उत्तर भी हिंदी में ही दिया जाएगा। यह नियम बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें याद रखना है कि हिंदी में यदि पत्र प्राप्त होते हैं तो उसका उत्तर भी केंद्र सरकार के कार्यालयों को हिंदी में ही देना होगा। नियम छह में बताया गया है कि यहाँ पर हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों का प्रयोग हो सकता है और इसमें कहा गया है कि जो अधिनियम है उन्नीस की धारा तीन की उपधारा में निर्दिष्ट सभी दस्तावेज़ और सभी दस्तावेज़ कुल कितने दस्तावेज़ है इसमें? चौदह दस्तावेज़ है। के लिए हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों का प्रयोग किया जाएगा। ऐसे दस्तावेजों पर हस्ताक्षर जो करेगा, वह व्यक्ति रिस्पॉन्सिबल होगा कि वे दस्तावेज़ हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों में तैयार किए जाएँ, निष्पादित किए जाएँ और जारी भी किए जाएँ। तो यहाँ पर जितने भी चौदह दस्तावेज़ हैं वो सभी हिंदी और अंग्रेज़ी में होंगे और इसका उत्तरदायित्व तो उन पर हस्ताक्षर करने वाले व्यक्ति का होगा। नियम सात आवेदन और अभ्यावेदन से संबंधित है और आवेदन अभ्यावेदन करने के लिए कोई भी कर्मचारी हिंदी और अंग्रेज़ी किसी भी माध्यम को चुन सकता है, यानी किसी भी भाषा में वो हिंदी या अंग्रेज़ी किसी भी भाषा में आवेदन कर सकता है। लेकिन यदि उस व्यक्ति ने या उस कर्मचारी ने अपील, आवेदन या अभ्यावेदन हिंदी में किया हो और उस पर हस्ताक्षर भी हिंदी में किए हो, तब उसका उत्तर हिंदी में ही दिया जाएगा। इसके साथ साथ ये भी बताया गया कि यदि कोई कर्मचारी को आदेश प्राप्त होता है उसके सेवा से संबंधित विषयों पर, तो वह जिस भाषा में अनुवाद चाहता है या जिस भाषा में उन आदेशों को चाहता है, बिना विलंब के ही उस भाषा में उसको प्रदान किया जाएगा।
नियम आठ में बताया गया है कि केंद्रीय सरकार के कार्यालयों में जो टिप्पण लिखे जाते हैं, वो किस भाषा में लिखे जाएँगे। तो यहाँ पर कोई भी कर्मचारी किसी भी फ़ाइल में यदि वह टिप्पण लिखता है, कार्यव्रत लिखता है तो हिंदी और अंग्रेज़ी में लिख सकता है। उससे ये अपेक्षा नहीं की जाएगी कि वह अगर हिंदी में लिखा है तो उसका अंग्रेज़ी में अनुवाद प्रस्तुत करे या अंग्रेज़ी में उसने टिप्पण लिखा है तो हिंदी में उसका अनुवाद प्रस्तुत करे। लेकिन यदि कोई कर्मचारी जिसको कार्य साधक ज्ञान प्राप्त है हिंदी में तो वह ऐसे दस्तावेजों पर अनुवाद की मांग तभी कर सकता है जब दस्तावेज़ विधिक या तकनीकी प्रकृति के हो। अन्यथा वह कर्मचारी उनका अंग्रेज़ी अनुवाद की मांग नहीं कर सकता है। अब यह प्रश्न उठता है कि वो जो दस्तावेज़ हैं वो विधिक हैं या तकनीकी प्रकृति के हैं या नहीं है, ये कौन निश्चय करेगा? तो इसका निश्चय उस कार्यालय का जो प्रधान होगा वह करेगा। और इस नियम के उपनियम चार में बताया गया है कि उपनियम एक में यानी इस उपनियम में किसी बात के होते हुए यदि केंद्र सरकार आदेश देता है कि अधिसूचित कार्यालयों को या उन कर्मचारियों को जिन्होंने प्रवीणता प्राप्त की है हिंदी में तो वो जितने भी टिप्पण लिखे जाएँगे या शासकीय प्रयोजनों के लिए जितने भी आदेश निर्देश दिए जाएँगे, वो केवल हिंदी में ही प्रयोग किए जाएँ। नियम नौ हिंदी में प्रवीणता से संबंधित है और इसमें बताया गया है कि हिंदी में प्रवीण किस प्रकार से किसी कर्मचारी को बताया जाएगा। और बताया गया है कि यदि किसी कर्मचारी ने मैट्रिक परीक्षा या उसके समतुल्य कोई परीक्षा या उससे उच्चतर कोई परीक्षा हिंदी माध्यम से किया हो तो उसे हम हिंदी में प्रवीण मानेंगे। और यदि स्नातक परीक्षा में अथवा स्नातक परीक्षा के समतुल्य या उससे उच्चतर किसी अन्य परीक्षा में हिंदी को एक वैकल्पिक विषय के रूप में अगर उसने लिया हो तो भी उसे हम हिंदी में प्रवीण कह सकते हैं। यदि वह इन नियमों से उपबद्ध प्रारूप में यह घोषणा करता है कि उसे हिंदी में प्रवीणता प्राप्त है तो उसके बारे में समझा जाएगा कि उसने हिंदी में प्रवीणता प्राप्त कर ली है। इस, इसका अर्थ है कि यदि किसी कर्मचारी ने हिंदी मीडियम से पढ़ाई किया है तो उसे हिंदी में प्रवीण माना जाएगा। यदि हिंदी मीडियम से उसने पढ़ाई नहीं किया है लेकिन स्नातक में यानी ग्रेजुएशन में या पोस्ट ग्रेजुएशन में एक वैकल्पिक विषय के रूप में हिंदी को लिया है तो भी उसे हिंदी में प्रवीण माना जाएगा। अगर ये दोनों कंडीशन नहीं है, लेकिन कर्मचारी कहता है कि उसे हिंदी में प्रवीणता प्राप्त है तो भी मान लिया जाएगा कि उसे हिंदी में प्रवीणता प्राप्त है, क्योंकि कई सारे कोर्सेज, कई सारे डिप्लोमा, डिग्री ऐसी होती हैं जो बाद में वह प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार से उसके द्वारा कहने पर यह मान लिया जाएगा कि उसे हिंदी में प्रवीणता प्राप्त है। नियम दस में हिंदी का कार्य साधक ज्ञान किस प्रकार से बताया जाएगा कि उस कर्मचारी को हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त है? तो यहाँ पर बताया गया है कि यदि किसी कर्मचारी ने मैट्रिक परीक्षा या उसके समतुल्य या उससे उच्चतर परीक्षा जिस प्रकार से नियम नौ में बताया गया था कि हिंदी विषय के साथ में उत्तीर्ण किया हुआ है तो उसे कार्य साधक ज्ञान प्राप्त है, ऐसा मान लिया जाएगा। यहाँ पर यह भी बताया गया है कि केंद्रीय सरकार के द्वारा जो हिंदी परीक्षा योजना होती है और उसके द्वारा प्राक परीक्षा अगर उत्तीर्ण की है या उसके पदों के लिए कोई भी परीक्षा है केंद्र सरकार के द्वारा उसने उत्तीर्ण कर लिया है तो भी उस कर्मचारी को हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त है, ऐसा मान लिया जाएगा। इसके साथ साथ में यदि कोई कर्मचारी ये कहता है कि उसे से ऐसा ज्ञान प्राप्त कर लिया है तो भी उसके बारे में समझा जाएगा कि उसने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है। यहाँ पर यह भी बताया गया है कि यदि केंद्रीय सरकार के किसी कार्यालय में जो 80 प्रतिशत कर्मचारी हैं, उन्होंने हिंदी का ज्ञान प्राप्त कर लिया है तो भी मान लिया जाएगा कि उन्हें हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त है। और उस कार्यालय के कर्मचारियों ने 80 प्रतिशत हिंदी में ज्ञान प्राप्त कर लिया है या उनको हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त है, इसका निश्चय वहाँ का जो अधिकारी होगा उस कार्यालय का, वो ये चीज़ निश्चित करेगा। और इसके उपनियम चार में बताया गया है कि जिन कार्यालयों में कर्मचारियों ने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है तो उन कार्यालयों के जो नाम है वो राजपत्र में अधिसूचित किए जाएँगे। परंतु यदि केंद्रीय सरकार की राय है कि किसी अधिसूचित कार्यालय में काम करने वाले और हिंदी का कार्य साधक ज्ञान रखने वाले कर्मचारियों का प्रतिशत किसी तारीख में से, और ये प्रतिशत कितना होगा? 80 प्रतिशत होगा, जो कि यहाँ उपनियम दो में बताया गया था कि 80 प्रतिशत कर्मचारियों को जब हिंदी का ज्ञान होगा तभी उन्हें कार्य साधक ज्ञान प्राप्त है, ऐसा माना जाएगा। अगर उससे कम हो गया, 80 प्रतिशत से कम हो गया, तो वह राजपत्र में अधिसूचना द्वारा घोषित कर सकती है कि उक्त कार्यालय यानी वह कार्यालय उस तारीख से अधिसूचित कार्यालय नहीं रह जाएगा। यानी अधिसूचित कार्यालय के लिए कम से कम 80 प्रतिशत कर्मचारियों को हिंदी में ज्ञान प्राप्त होना आवश्यक है। इससे अगर कम कर्मचारियों ने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त किया है तो उसे हम अधिसूचित कार्यालय नहीं कहेंगे। अब हम पढ़ेंगे नियम 11 के बारे में, और इसके अनुसार केंद्र सरकार के जितने भी मैनुअल, संहिताएँ, रजिस्टर, नाम पट, सूचना पट, लिफाफे, ये सभी चीजें हैं वो हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में मुद्रित या उत्कीर्ण किए जाएँगे। परंतु यदि केंद्रीय सरकार ऐसा आवश्यक समझे तो वह साधारण या विशेष आदेश द्वारा केंद्रीय सरकार के किसी कार्यालय को इस नियम के सभी नियमों से या किन्हीं उपबंधों में से छूट दे सकती है। यानी नियम 11 में बताया गया कि जितने भी दस्तावेज़ होंगे, जो चीज़ें होंगी, वो सभी हिंदी और अंग्रेज़ी में प्रकाशित किए जाएँगे। लेकिन अगर केंद्र सरकार चाहे तो वह किसी कार्यालय को इस नियम से या किन्हीं उपबंधों में से छूट दे सकती है। बारहवां नियम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें बताया गया है कि अनुपालन का उत्तरदायित्व किसका होगा। तो ये सभी नियमों का, यानी केंद्रीय सरकार के प्रत्येक कार्यालय के जो प्रशासनिक प्रधान होगा, उसका यह उत्तरदायित्व होगा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वह ये सुनिश्चित करे कि अधिनियम, यानी कौन सा अधिनियम? उन्नीस और इन नियमों इन नियमों का मतलब 1976 में जितने भी नियम बताए गए हैं उनके उपबंधों और उपनियम दो के अधीन जारी किए गए निर्देशों का समुचित रूप से अनुपालन हो रहा है या नहीं, और इस प्रयोजन के लिए उपयुक्त और प्रभावकारी जाँच के लिए वह उपाय करे। केंद्रीय सरकार अधिनियम और इन नियमों के उपबंधों के सम्यक अनुपालन के लिए अपने कर्मचारियों और कार्यालय को समय समय पर आवश्यक निर्देश जारी कर सकती है। इस प्रकार से राजभाषा नियम 1976 के बारे में हमने पढ़ा और इस राजभाषा नियम 1976 में जो बना था, इसका संशोधन भी हुआ है जो कि उन्नीस सौ सत्तासी में, फिर इसके बाद 2007 में और फिर 2011 में हुआ है। तो ये भी याद रखना है कि इन नियमों का जो राजभाषा नियम 1976 है, इसका संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी, 2007 और 2011 में किया गया है। यदि आपने इस वीडियो के पहले वाली वीडियो नहीं देखा है तो उसको आप देखें ताकि आपको ये जो प्रकरण है वो आसानी से आपको समझ में आए।